नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smart Business Plus YouTube परिवार में। मैं दीपक कुमार हाजिर हूं आपके सामने खेती किसानी की एक और नई जानकारी लेकर। किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप बहुत ही स्वस्थ और मस्त होंगे। आज की वीडियो में हम एक ऐसा पावरफुल इंसेक्टिसाइड्स बनाने जा रहे हैं जो कि सभी तरह की फसलों में कारगर साबित हुआ है। अब फिर चाहे आप खेती करते हो या फिर गार्डनिंग करते हो, आपके पास फूलों के पेड़ हो, सब्जियों के हो या फलों के प्लांट्स हो, आप सभी में इस इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ ही आपकी फसलों में फंगीसाइड की ज़रूरत है तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कई सारे किसान भाइयों के कमेंट्स आ रहे थे कि आप जैविक फंगीसाइड बनाना सिखाइए, हमारी फसल को सुरक्षित कैसे रख सकें। तो देखिए, इस वीडियो में आप एक ऐसा पावरफुल इंसेक्टिसाइड्स कीटनाशक बनाना सीख जाएंगे, साथ ही एक ऐसा पावरफुल फंगीसाइड बनाना सीख जाएंगे और इस फंगीसाइड और कीटनाशक दवा से आप अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं। और मैंने आपको बता ही दिया है, आप गार्डनिंग करते हो या खेती करते हो, दोनों के लिए बहुत ही यूज़फुल है। जो हमारे भाई बहन मित्र गार्डनिंग करते हैं उनके लिए भी बता रहा हूँ और जो खेती करते हैं उनके लिए भी बता रहा हूँ। और बाज़ार में इससे अच्छा आपके लिए कीटनाशक और फंगीसाइड नहीं मिल पाएगा। आप महंगे से महंगा रासायनिक कीटनाशक लेकर आओगे तो वह भी फेल हो जाएगा इस कीटनाशक के आगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और जिन भाई बहनों ने हमारी जैविक खाद की वीडियो नहीं देखी तो वह ज़रूर देख लीजिए, हमने चैनल पर डाल दी है। तो देखिए, यदि आप एक हेक्टेयर खेत के लिए आप कीटनाशक और फंगीसाइड बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी और जो गार्डनिंग करते हैं उनके लिए भी यही सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी। तो पहले मैं एक हेक्टेयर खेत के लिए डोज बता देता हूँ, फिर गार्डनिंग के लिए अलग से डोज बताऊँगा। अब एक हेक्टेयर खेत के लिए आपको क्या करना है, फंगीसाइड प्लस कीटनाशक दोनों का मिक्सचर बनाना है। तो आपके लिए एक किलो प्याज लेनी है, ओनियन जिसे बोलते हैं, एक किलो प्याज ले लीजिए। प्याज आपको वह प्याज लेनी है जो घर से वेस्ट हो जाती है, आपको साबुत प्याज नहीं लेनी है। ये देख सकते हैं ये उग चुकी है प्याज और ये भी उग चुकी है, मतलब ये खाने के लायक प्याज नहीं रही है, वो प्याज मैंने ली है। तो जो बेस्ट प्याज हो जाती है उसका इस्तेमाल हम करेंगे। एक किलो प्याज हो गई, फिर एक किलो लहसुन हो गई। लहसुन आप इस तरह की ले सकते हैं, छोटी बड़ी कोई सी भी हो सकती है। एक किलो लहसुन ले सकते हैं। फिर इसमें एक किलो मिर्ची ले सकते हैं। मिर्ची में आपके लिए बता दूं कि आप हरी मिर्ची ले लीजिए, लाल मिर्ची ले लीजिए, लेकिन मिर्ची का ध्यान रखना है कि सबसे तीखी मिर्ची होना चाहिए। साइज छोटी बड़ी कैसी भी हो कोई दिक्कत नहीं है, हरी लाल पीली कैसी भी मिर्ची हो कोई दिक्कत नहीं है, चलेगी। बस मिर्ची आपको तीखी वाली लेनी है। अगर मिर्ची आपके लिए हरी या लाल मिर्ची नहीं मिलती है तो आप मिर्च का पाउडर आधा केजी ले सकते हैं। या तो गीली मिर्ची सूखी या लाल आपको एक केजी मिले, यदि ये नहीं मिलती है तो फिर आधा केजी सूखा मिर्ची का पाउडर लेना है। फिर इसी में आपको आधा केजी एलोवेरा लेना है। ये एलोवेरा आप देख सकते हैं, जिसे गवार का पाटा बोलते हैं, घृत कुमारी भी बोलते हैं, आप जिस भी नाम से जानते हो समझते हो, इसको देख लीजिए, एलोवेरा की कुछ पत्तियां हैं।
तो ये मेरा सभी आइटम अभी 100-100 ग्राम है। तो आप एक हेक्टेयर खेत के लिए लोगे तो आपके लिए एक एक किलो की मात्रा इसमें मिला लेनी है। साथ ही एक किलो आपके लिए नीम की पत्ती लेनी है। नीम की पत्ती आप देख लीजिए कुछ इस तरह की होती है। एक किलो नीम की पत्तियां लेनी है। अब इन सभी को क्या करना है, आपके लिए बारीक पीस लेना है, इनकी चटनी बना लेनी है। अब यदि आपको तुरंत ही तत्काल में स्प्रे करना है खेत में तो आपके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी, मिक्सी, जो मिक्सर बोलते हैं, इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ग्राइंडर की। इन सभी को इसमें डालकर थोड़ा-थोड़ा करके पीस लीजिए पानी के माध्यम से, ठीक है। आपका डाउट होगा पानी कितना लगेगा, तो इसको मिक्स पीसने में, इसको एकदम बारीक महीन चूर्ण बनाने में, चटनी बनाने में जितना भी पानी ऐड हो जाए, एक लीटर, दो लीटर, तीन लीटर, वो आप ऐड कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से ऐड करना है यदि तत्काल आपको ये दवा तैयार करनी है तो। और यदि आपके पास समय है दस पंद्रह दिन या बीस दिन का समय है तो आप क्या करेंगे, इन सभी सामग्री को कुल्हड़ जो रहता है उसमें डालकर बढ़िया चटनी बना लीजिए, कूट लीजिए और फिर किसी बाल्टी या टब में डालकर एक एक किलो में पाँच लीटर पानी डालकर इसको रख दीजिए ढककर। कम से कम इक्कीस दिन तक इनको छोड़ दीजिए और फिर इसको छान लेंगे आप, तो आपका जो लिक्विड तैयार होगा वह बहुत ही पावरफुल कीटनाशक और फंगीसाइड तैयार हो जाएगा। तो फिलहाल में हम इसको तत्काल तैयार कर रहे हैं, तो इसके लिए हम इसको मिक्सर में ग्राइंडर करेंगे। अब बात करते हैं कि जो भाई बहन मित्र हमारे गार्डनिंग करते हैं उनके लिए कितना लेना है। तो आप गार्डनिंग के तौर पर सौ सौ ग्राम ले लीजिए, सौ ग्राम एलोवेरा ले लीजिए, सौ ग्राम मिर्ची ले लीजिए, सौ ग्राम लहसुन ले लीजिए, सौ ग्राम प्याज ले लीजिए। और ये गार्डनिंग में पर्याप्त ऐसी वस्तुएं हैं जो आसानी से मिल जाएगी। नीम की पत्ती आपको मिल जाती है तो ठीक है, नहीं मिलती है तो भी ठीक है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं अभी गार्डनिंग के लिए बता रहा हूँ, नीम की पत्ती इसमें ऐड नहीं करूँगा। आप खेती करते हैं तो किसान भाइयों के लिए आराम से नीम की पत्ती मिल जाएगी। गार्डनिंग करते हैं तो आपको नीम की पत्ती नहीं मिलेगी, मिल जाती है तो इसमें ऐड करिए। गार्डनिंग में सौ ग्राम ऐड करनी है। किसान भाइयों के लिए एक हेक्टेयर खेत में एक किलो नीम की पत्ती ऐड करनी है। नीम की पत्ती कम ज़्यादा हो जाए तो भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आपको साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं होगा इसमें, ठीक है। तो मैं गार्डनिंग के तौर पर ये लिक्विड या कीटनाशक फंगीसाइड तैयार करना सिखा रहा हूँ किसानों के लिए, इसको नीम की पत्ती ऐड करना है। तो ये मेरा मिक्सचर है, मैं इसमें इसको ऐड कर देता हूँ। इसमें ये मिक्स, ये मिर्ची है, मैं इसको डाल देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये मिर्ची है जो मैंने इसमें डाल दी। सौ ग्राम मिर्ची लेंगे आप, डालना कितना है वो भी मैं आपके लिए बताऊंगा, किस हिसाब से डोज आपके लिए तैयार करना है खेत में डालने के लिए। और मैं आपके लिए बता दूं कि आप वीडियो को पूरा देखिए, जब तक वीडियो को पूरा नहीं देखोगे तब तक आपको समझ में कुछ भी नहीं आएगा। आप वीडियो को आधा बीच में छोड़कर ही भाग जाते हैं, चले जाते हैं और फिर वीडियो पूरा नहीं देखते, फिर क्वेश्चन करते हैं कि हमें ये समझ में नहीं आया, वो समझ में नहीं आया। आपके सामने देखिए, मैंने मिर्ची डाल दी, लहसुन डाल दी, इसमें 100 ग्राम मिर्ची, 100 ग्राम लहसुन। इस तरीके से आपको इनको डाल देना है, ठीक है। अब प्याज रह गई तो प्याज को कट करके डाल देता हूँ मैं इसमें, ताकि अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। सावधानी से करना है आपको, और ये काम बच्चों से नहीं करवाना आपके लिए, ठीक है ना। जैविक कीटनाशक आपका इतना पावरफुल तैयार होगा कि आप यकीन नहीं करेंगे, आप एक प्रकार से चमत्कार आपको फसलों में दिखाई देगा। हाँ, किन फसलों में आप डाल सकते हैं तो मैं आपके लिए बता दूं कि आपके पास जो भी सब्जियां हैं ए टू जेड उन सब में डाल सकते हैं। आपको एक्स्ट्रा थोड़ा बहुत साउंड आ रहा होगा, माफ़ी चाहता हूं क्योंकि पास में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो वहाँ की जो मशीनें हैं वो चल रही हैं, तो इस वजह से एक्स्ट्रा साउंड आपको आ रहा होगा। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हैं, सब्जियां हैं, उन सब में आप इसका इस्तेमाल करेंगे। आपके पास जो भी फूलों के प्लांट्स हैं उनमें इस्तेमाल करेंगे। आपके पास जो भी फलों के प्लांट्स हैं उन सब में आप इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो आपका ये डाउट क्लियर हो गया। डोज मैंने अभी बताया नहीं है, डोज मैं बताऊंगा। डोज बता दिया तो आप अभी भाग जाओगे वीडियो को छोड़कर, तो पहले इसको बनाना अच्छे से सीख जाइए, ठीक है ना। मेरे किसान भाइयों, जब तक आप दवा को सही तरीके से बनाना ही नहीं सीखोगे तब तक आपकी दवा सही तरीके से काम भी नहीं करेगी। अब मैंने आपको जो तरीका बताया उस तरीके से आप एक बार बनाइए और इसके रिजल्ट चेक करिए कि दवा कितनी काम कर रही है। और मैं आपके लिए बता दूं कि हर मौसम में अलग-अलग तरीके से दवा बनाई जाती है। एक ऐसा नहीं है कि हर मौसम में एक ही दवा या एक ही फार्मूला काम करेगा। और मैं आपको हर तरीके से कीटनाशक, फंगीसाइड, हाई पावर और खाद बनाना सिखाऊंगा ताकि हर मौसम में आपके लिए वो साथ दे सके और किसी भी तरह की दिक्कत ना आए। अब देखिए, मैं लहसुन, प्याज और इसमें मिर्ची डाल दी। अब एलोवेरा डाल देता हूँ। एलोवेरा जो है हमारा फंगीसाइड का काम करेगा और ये एक प्रकार से एंटीबायोटिक है। और जैसा कि आपने देखा होगा कि ये रूट हार्मोन का काम भी करता है एलोवेरा। ज़्यादातर हम जो भी प्लांट्स लगाते हैं कटिंग वाले, तो उसमें एलोवेरा का लिक्विड डालकर ही लगाते हैं ताकि उसमें रूट्स जो जड़ें रहती है प्लांट्स की वो जल्द से जल्द चल जाए। आपको इस तरीके से इसकी कटिंग करके डाल देना है।
इसको पूरा नहीं डालें साझा, यदि साबुत डाल देंगे तो इसमें मिक्सचर ग्राइंडर की पत्तियां वो ख़राब हो सकती हैं, तो आपको थोड़ा कटिंग करके डाल देनी है। अब ये एलोवेरा क्या करेगा, आपकी फसलों में फंगस नहीं आने देगा, जो कवक पैदा होता है उसको नहीं आने देगा, फसल में जान आने देगा, जान आ जाएगी। और फसलों की जो आपकी जड़ें हैं, प्लांट्स की जो रूट्स हैं, उनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी करेगा। और यदि प्लांट्स की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी तो फिर आपकी फसल में ऑटोमेटिक जान आ जाएगी, फसल सूखेगी नहीं, फसल मुरझाएगी नहीं और पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बढ़ जाएगी। जैसे ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, जिसे फोटोसिंथेसिस बोलते हैं, वह बढ़ जाएगी तो आपकी फसल ग्रोथ भी अच्छा करेगी, फल फूल भी अच्छा आएगा। और फसल में किसी भी तरह के इंसेक्ट्स हैं, किसी भी तरह के इंसेक्ट्स हैं, इल्ली हो, मच्छर हो, मक्खी हो, माहू हो, रस चूसक कीट हो, एफिड्स हो, सभी इससे खत्म हो जाएंगे। अब आप देख सकते हैं मैंने पानी सिर्फ इतना ऐड किया है कि ये मेरी जो पत्तियां हैं, जो मटेरियल है, वो सिर्फ डूब चुका है इसमें, ठीक है ना। अब मैं इसको ढककर और इसको चालू कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारा बारीक पिस चुका है, अच्छे से चटनी बन गई है। और अब हम इसको लेकर थोड़ा अंदर चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। मैंने जैसा कि आपको बता दिया था, तो इसमें एक्स्ट्रा साउंड आपको आ रहा होगा। तो एक्स्ट्रा साउंड को ख़त्म करने के लिए सबसे पहले तो दूर चलते हैं, ताकि आपको भी समझ में आएगा और ये एक्स्ट्रा आवाज़ें बंद हो जाएगी। ये हमने इसको निकाल लिया है। अब इसको हम छानेंगे अच्छे से बारीक, ठीक है ना। तो ये हम व्यवस्था उठा लेते हैं इसकी। तो आप देखिए ये हमने इसको बारीक महीन पीस लिया है, चटनी बना ली है। और चटनी बनाने के बाद अब हम इसको छान लेंगे। आप किसी भी कपड़े की सहायता से या चलने की सहायता से छान लेंगे इसको। ये हमारा जो हमने लिक्विड तैयार किया है, ये गार्डनिंग के लिए तैयार कर रहे हैं हम। 100-100 ग्राम मटेरियल हमने लिया है और आप खेती के लिए भी तैयार कर सकते हैं, ये खेती में यूज़ है, क्योंकि ज़्यादातर गार्डनिंग वालों को समस्या रहती है हम 1 लीटर में कितना लें, 2 लीटर में कितना लें। तो मैंने जो सामग्री इस्तेमाल ली है वो एक सौ सौ ग्राम के हिसाब से ली है, ठीक है ना। आप खेती में कर रहे हैं तो 1 हेक्टेयर में 1-1 किलो लेना है। अब ज़रूरी नहीं कि आपके पास 1 हेक्टेयर ज़मीन हो, किसी के पास 1 एकड़ भी हो सकती है, किसी के पास 1-1 बीघा भी हो सकती है ज़मीन। तो एक, एक एक किलो जब आप इसमें मटेरियल लोगे तो आपके इसमें जो पंप बनेंगे, जो 15 से 20 लीटर का स्प्रे मशीन रहता है जिससे हम दवा का स्प्रे करते हैं, तो उस मशीन से आपके एक एक किलो की जो मटेरियल रहेगा ना, उसमें कम से कम 50 से 60 स्प्रे पंप आपकी दवा बन जाएगी। अब आप सोच सकते हैं कि यदि 60 पंप स्प्रे दवा बन जाती है तो वह कितने रुपए की हो जाएगी।
मार्केट से आप कोई भी फंगीसाइड लेकर आएंगे, कीटनाशक लेकर आएंगे तो कम से कम आपको डेढ़ सौ से दो सौ रुपये प्रति स्प्रे पंप बनेगा। जबकि आपकी एक किलो मिर्ची पचास रुपये की लगी, एक किलो लहसुन पचास रुपये की लगी और एक किलो प्याज तीस रुपये की लगी और एलोवेरा एक किलो पचास रुपये का लगा। मतलब दो सौ रुपये में आपकी साठ इस पंप स्प्रे दवा तैयार हो गई। ये मैं इसको छान लिया। और मार्केट से लेके आओगे अगर सौ रुपये पंप भी जोड़ोगे तो साठ पंप मतलब कि छः हज़ार रुपये की आपकी दवा ये तैयार हो जाती है। तो ये देख सकते हैं, ये मैंने इसको अच्छे से छान लिया है, आप भी इसको अच्छे से छान लीजिए। अब ये जो चटनी बच जाती है इसको फेंकना नहीं है आपके लिए। आपको क्या करना है कि ये जो चटनी है ना, इसमें इतना पानी डाल दीजिए कि ये सारी चटनी हमारी डूब जाए, ठीक है ना, पानी में, क्योंकि ये लिक्विड भी हमारा कीटनाशक फंगीसाइड तैयार हो जाएगा बाद में। ये मैंने इसको डब्बे में डाल दिया। आप ग्लव्स भी पहन सकते हैं यदि आपको मिर्च से एलर्जी है तो। मुझे किसी से भी एलर्जी नहीं है तो मैं हाथों से ही डायरेक्ट काम करता हूँ, मुझे ऐसे ही मज़ा आता है। आप ग्लव्स पहन कर ही इस्तेमाल करें, ये सारे काम ग्लव्स पहन कर ही करें हाथों पर, ठीक है। अब ये देख सकते हैं ये जो चटनी है इसमें इतना पानी डाल देंगे कि ये चटनी हमारी पानी में डूब जाए, तो फिर इसको हम पंद्रह बीस दिन बाद फिर यूज़ कर सकते हैं। जो भी पानी रहेगा वो भी हमारा इंसेक्टिसाइड्स और फंगीसाइड तैयार हो जाएगा। अब ये जो हमारा लिक्विड तैयार हुआ है, तरल पानी जो तैयार हुआ है ना, ये हमारा बहुत ही दुनिया का सबसे बड़ा पावरफुल कीटनाशक और पावरफुल फंगीसाइड तैयार हो चुका है। अब आप इसका स्प्रे करेंगे फसलों के ऊपर। अब डोज क्या लेना है, आपने एक लीटर पानी लिया है तो आपको दस से पंद्रह एम एल और बीस एम एल मान के चलिए, दस एम एल पंद्रह एम एल लीजिए आप। तो एक लीटर पानी में पंद्रह एम एल ये लिक्विड डालिए और आपकी जितनी भी सब्जियां हैं, जितने भी फूलों के प्लांट्स हैं, जितने भी फलों के प्लांट्स हैं, उन सब पर स्प्रे कर दीजिए। उनमें किसी भी तरह के कोई भी इंसेक्ट्स कीड़े नहीं लगेंगे और यदि फंगस की समस्या है तो वह भी ख़त्म हो जाएगी। और जो हमारा पंद्रह, सोलह या बीस लीटर का स्प्रे मशीन रहती है जो किसान भाई इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें आपको ये सौ एम एल इस्तेमाल लेना है, ठीक है। कितना लेना है, सौ एम एल। तो इसीलिए मैंने आपको एक एक किलो की सामग्री बताई थी। तो सौ एम एल में आपकी आराम से ये व्यवस्था हो जाएगी। और पानी की मैंने बताई थी बनाने में, इसको पीसने में सामग्री को जितना भी पानी इस्तेमाल हो जाए उतना आप ले सकते हैं। तो एक एक किलो में आप पाँच छः लीटर पानी तो डाल ही दोगे आराम से, ठीक है ना। तो इतना पानी पर्याप्त है। यदि पाँच लीटर पानी ले लिया, सौ सौ एम एल लोगे ये लिक्विड, तो आपका आराम से ये पचास स्प्रे मशीन की व्यवस्था हो गई।
और गार्डनिंग में मैंने बता दिया एक लीटर पानी 10 से 15 एमएल ये लिक्विड और 15 से 20 लीटर की जो स्प्रे मशीन है उसमें 100 एमएल ये स्प्रे, ये लिक्विड दवा आपको लेनी है। साइड इफ़ेक्ट ज़ीरो है, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी फसलों में और फ़ायदे बहुत अच्छे होंगे। फसल का पीलापन ख़त्म हो जाएगा, पौधे की यदि जड़ें कमज़ोर हो चुकी है, जड़ें मर रही है तो इससे ख़त्म हो जाएगी। बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट आपको दिखाई देंगे और फसल में क्रांति आ जाएगी किसान भाइयों आपकी, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो में दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी और आपको अब इसके अलावा कोई भी डाउट नहीं रहे होंगे। फिर भी आपके कोई कमेंट्स हैं तो आप बिल्कुल करिए, आपके जो भी सवाल हैं वो करिए। जब तक आप मुझसे सवाल नहीं पूछोगे तब तक मैं आपको जवाब कैसे दे पाऊंगा, ठीक है ना। और ये वीडियो पसंद आ गई है तो लाइक और शेयर ज़रूर करना अन्य किसान भाइयों के साथ, ताकि वह भी इसी तरह की जैविक खेती कर सकें और अपनी लागत को, कॉस्ट को बचा सके। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, मैंने आपकी किसान भाइयों की कम से कम छः सात हज़ार रुपये बचा दिए, गार्डनिंग में दो तीन सौ रुपये बचा दिए, दो सौ रुपये में छः हज़ार रुपये की दवा आप तैयार कर सकते हैं घर पर आसानी से, बिना किसी एक्स्ट्रा मटेरियल यूज़ किए हुए, और तुरंत आपकी एक डेढ़ घंटे में ये तैयार हो जाएगी। और यदि आपके पास समय है तो इसको फिर मिक्सी में पीसने की ज़रूरत नहीं है, आप इस कूट काट के इसको चटनी बनाकर किसी डिब्बे में या बाल्टी में भर दीजिए और पड़ा रहने दीजिए। 21 दिन में ये अच्छे से डिकम्पोज हो जाएगा, इसका कस उतर जाएगा, फिर इसको छानकर आप डाल सकते हैं, ठीक है ना। दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए। नीम की पत्ती मिल जाती है तो वह ऐड कर लीजिए, उससे और अच्छा पावरफुल ये तैयार हो जाएगा, और नहीं मिलती है तो भी ये काम करेगा। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में ऐसी ही जानकारी लेकर। और जो किसान भाई पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो वह smart business plus YouTube channel को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि इसी तरह की जैविक खेती की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।